A very warm welcome all of you, everybody. This is Bakshi here, and today we will talk about verbs. दोस्तों आज हम verbs की बात करेंगे। सो, आइए let's read the following sentences. Rohan eats ice cream, Radhika plays volleyball. अब देखिए इसमें जो दो वर्ब्स हैं दोनों सेंटेंसेस में, फर्स्ट है इसकी ईट और दूसरी है इसकी प्ले। बात थर्ड पर्सन की हुई है रोहन की और राधिका की, इसलिए वर्ब में आ गया एस या ई एस, दोनों में यहाँ देखिए एस लगा हुआ है। Okay, so in these sentences eats and plays tell what Rohan and Radhika are doing, कि वो क्या करते हैं, कि वो, वो आइसक्रीम खाता है, वो खेलती है। तो लाइफ की बात हो रही है कि लाइफ में वो बंदा रोहन क्या खाता है, वो आइसक्रीम खाता है। राधिका क्या करती है, राधिका प्ले करती है। कौन सा गेम प्ले करती है, she plays volleyball. Okay, they describe the action of Rohan and Radhika. तो जो वर्ब है उसने डिस्क्राइब किया किसको, रोहन को, राधिका को, जो वर्ब उनके द्वारा की जाती है। So these words are verb as they tell what a person और थिंग और एनिमल और एनी नाउन डज। कि कोई भी, अ, क्या करता है, कोई भी, अ, जो सब्जेक्ट होता है वो चाहे राधिका हो या रोहन हो, कोई भी हो सकता है, आई, you, we, he, she. अब देखिए यहाँ पर सेंटेंस जब बनता है तो सेंटेंस में पहले, सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, आपको बताया मैंने। ओके, लेकिन सब्जेक्ट के बिना सेंटेंस बन सकता है, लेकिन वर्ब के बिना सेंटेंस नहीं बनेगा। ये हमने लास्ट टाइम सीखा था। Now read the following sentences. आइए कुछ और सेंटेंसेस पढ़ते हैं। Juhi is a clever girl. यहाँ पर देखिएगा जूही इज, वैसे तो is am are was were जो होते हैं ये हेल्पिंग वर्ब होते हैं, लेकिन ये मेन वर्ब का भी काम करते हैं जब हमारे पास मेन वर्ब नहीं होती है, या हम किसी, अ, नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करते हैं, या किसी नो एक्शन की बात होती है। Arvind was the captain of his ship. तो इसमें देखिए इज और वॉज, is बात हुई है किसकी, प्रेजेंट की, और वॉज पास्ट की। सो यहाँ पर in these sentences is and what tell us what Juhi and Arvind या तो हैं या थे, आर।
Okay, these words don't tell what these people are doing. ये हमें ये नहीं बता रहे कि क्या कर रहे हैं, क्या करते हैं, क्या किया था, क्या करेंगे, ये सिर्फ उनकी क्वालिटी बता रहे हैं हमें। Okay, so they tell, they tell us what they are. These words are verbs as they tell what a person, thing और एन एनिमल is. Sentence के ये तरीके होते हैं जिससे हम पहचान जाते हैं। Now read the some more following sentences. कुछ और सेंटेंसेस पढ़ते हैं यहाँ पर। The elephant has a short tail. They have a big house. आप देखिए यहाँ पर ये हैज आया है, ये हैव आया है, ये जो हैव और हैव हैज आया है ये हमें शो कर रहा है कि वो what belongs to elephant and they, elephant के पास क्या है, कहाँ रहते हैं, जैसे बताया इसमें। They tell us what a noun possess और possesses, you can say. Possesses means कोई भी चीज़ किसी के पास होती है, ऑन करता है व्यक्ति। मेरे पास मोबाइल है, मेरे, आ, मेरी अच्छी हाइट है, मेरी छोटी हाइट है, I have, you have, he has. तो देखिए यहाँ पर जो हैज़ have आए हैं ये किसको बता रहे हैं? These words are verbs. ये भी वर्ब्स होती हैं, ये हेल्पिंग वर्ब भी होती हैं, लेकिन इस वक्त ये इन सेंटेंसेस में इन्होंने मेन वर्ब का काम किया है। They tell what a person, thing और एन एनिमल हैज़ और पजेसेस, कि किसी व्यक्ति के पास क्या है ये बताते हैं हमें। तो ऐसे ही कुछ और वर्ड्स होते हैं जैसे do, does, ये हेल्पिंग वर्ब का भी काम करते हैं। कौन कौन से? Is, am, are, was, were, has, have, okay, और do, does, ये हेल्पिंग वर्ब भी होती है और मेन वर्ब का भी काम करते हैं। वर्ब की पहचान क्या होती है डियर स्टूडेंट्स? कैसे पहचानेंगे आपके ये वर्ब है? दोस्तों बहुत ही इजी है। वर्ब की पहचान वो होती है जो टाइम शो करती है, यानी कि प्रेजेंट में है तो प्रेजेंट टेंस में आएगा, पास्ट में है तो पास्ट टेंस में आएगी, फ्यूचर में है तो फ्यूचर टेंस में आएगी। इनके भी अलग-अलग चार स्टेट्स होते हैं हर टेंस के, जैसे present indefinite, present continuous, present perfect continuous, present perfect, okay. ऐसे ही पास्ट के होते हैं, past indefinite, past continuous, past perfect, past perfect continuous. तो कैसे पहचानेंगे हम? कुछ नहीं करना आपको, उनकी first form, second form, third form होती है, ये आपकी कहलाते हैं। ऐसे फ्यूचर में होता है Simple future, future perfect, future perfect continuous, future continuous, इस तरह से होते हैं दोस्तों ये सारे। आइए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आपको एक नोट करने वाली बात यह है, remember a verb is a doing word. Yes, हम वर्ब को डूइंग वर्ब भी बोलते हैं। जब आप क्लास फर्स्ट में थे, सेकंड में थे, थर्ड में थे, तो वहाँ पर वर्ब को हम लोगों ने सीखा है बचपन में, हम उसको डूइंग वर्ड भी बोलते हैं। इट डिस्क्राइब्स एन एक्शन, ये डिस्क्राइब करती है एक्शन को कि कोई भी काम हुआ, हुआ था, हो चुका था, होता है, होगा, हो रहा है, इस तरह से हिंदी में। A verb also expresses what a person और अ थिंग is. कोई व्यक्ति है या उसके पास कोई चीज़ है या वो कोई काम करता है, या ऐसे ही पास्ट के रूल भी हो जाएंगे। अंडरस्टैंड? उम्मीद है आप सभी को यहाँ समझ में आ रहा होगा। So there is an exercise for you. Read the following story and underline the verbs in it. दोस्तों आपको क्या करना है, आपको अंडरलाइन करना है जो भी इसमें वर्ब आपको नजर आती है। First one has been done for you, पहला आपके लिए एक एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ दे दिया गया है। ओके, सो कीजिएगा दोस्तों, अगर आपसे नहीं होती है तो I will help you as usual. Okay, so here we go, all the best. मिलता हूँ आपसे, वीडियो को पॉज कीजिएगा, मिलता हूँ आपसे। ओके, चलिए मैं आपकी हेल्प कर देता हूँ यहाँ पर। उम्मीद है आप लोगों ने किया होगा दोस्तों। चलिए नहीं किया तो कोई बात नहीं, लेट्स डू इट, मिलके करते हैं। देखिए यहाँ लिखा हुआ है an old farmer lived in a village. तो यहाँ पर ऑलरेडी ये वर्ब हमें पहचान में आ रही है क्योंकि इन्होंने दी है हमें। He had four sons. अब देखिएगा यहाँ पर he had, had आ गया। He had four sons, all of them were lazy. वो सारे के सारे कैसे थे? Lazy and idle. Idle means निखट्टू, निटल्ले, नल्ले। They often quarrelled, वो हमेशा लड़ते थे। क्वेरल्ड यहाँ पे क्या है? ये भी वर्ब है। अमंग देमसेल्फ, वो आपस में लड़ते रहते थे। द ओल्ड मैन वॉज, यहाँ पर वॉज वर्ब है, वॉज वेरी मच अनॉयड। ये है तो वर्ब, लेकिन इस वक्त ये एडजेक्टिव का काम कर रही है, इस वक्त ये एडजेक्टिव का काम कर रही है। So he called his four sons, called यहाँ पर वर्ब है। He called his four sons and told them, told यहाँ पर वर्ब है, ये दोनों पास्ट की वर्ब है ये। That since his end was near, यहाँ पर जो वॉज जो है ये, ये वर्ब है। He wanted He wanted, यहाँ पर वांटेड वर्ब है, पास्ट की बात हो रही है। He wanted to teach them, यहाँ टीच वर्ब है। He wanted to teach them a lesson and wanted, ये भी वर्ब है, वांटेड, ये पास्ट की बात हो रही है। गिव, ये भी वर्ब है। He wanted to give them useful piece of advice. He sent them, यहाँ सेंट वर्ब है। He sent them अब, he sent them to bring, bring यहाँ पर देखिए वर्ब है। A bundle of stick. He asked, यहाँ आस्क्ड जो है दोस्तों ये वर्ब है। He asked his sons one by one to break the bundle of sticks. यहाँ टू ब्रेक जो है ये, ये वर्ब है। ऑल ट्राइड, ये भी वर्ब है, पास्ट की बात हो रही है। All tried hard but none of them was, यहाँ पर ये वॉज वर्ब है। None of them was able to break, break यहाँ पर वर्ब है। Then he asked, यहाँ पर देखिए आस्क्ड जो है ये भी वर्ब है। Then he asked them, ask one of them to unit, to unite the bundle. This was, ये भी वर्ब है यहाँ। Also done, this was also done immediately. ये यहाँ पर ये है तो वर्ब, लेकिन इस वक्त ये थर्ड फॉर्म यानी कि एडजेक्टिव का काम कर रही है, पैसिव वॉइस है इस वक्त ये, इस वक्त ये पैसिव वॉइस है। Then he asked, ये भी वर्ब है। Then he asked each of them to break, break यहाँ पर वर्ब है। The sticks individually, now each one succeeded, यहाँ सक्सीडेड जो है ये सक्सीडेड ये भी वर्ब है। इन डूइंग, डूइंग भी वर्ब है, लेकिन यहाँ पर ये एज ए पार्टिसिपल काम कर रहा है। The old farmer then said, said यहाँ पर वर्ब है। The old farmer then said to them if you live together, यहाँ लिव जो है ये वर्ब है। ओके डियर, सो आप लोग जल्दी से इसकी फ़ोटो खींच लीजिए, या फिर आप चाहें तो काम कर सकते हैं अपनी अपनी नोटबुक में इनको लिखते रहिएगा। चलिए मैं यहाँ से इसको हटा के आगे बढ़ते हैं। Okay, if you live together in peace no one can harm, यहाँ पर ये हार्म जो है ये वर्ब है। But if you are divided you will lose, ये डिवाइडेड यहाँ वर्ब है लेकिन ये पैसिव वॉइस में है। Understand? So guys, on the basis of the above story we can say verbs are of three types. जो verbs होती हैं उनके थ्री टाइप्स होते हैं। So let's understand the types of verbs. देखिए एक होता है doing verb, as you can see here.
एक होता है बी Verbs और एक होता है हैज Verbs। डूइंग Verbs क्या होती हैं? These verbs tell what a person, a thing or an animal or noun does. यहाँ पर ये मेन वर्ब का काम करती है, जिन्हें हम लोग डूइंग वर्ब बोलते हैं, जिसे हमने अभी ऊपर भी पढ़ा है। दूसरी होती है ये आपकी बी वर्ब। ये बी वर्ब कौन सी होती हैं? ये होती है दोस्तों is, am, are. These verbs tell what a person, thing or animal or any noun is. Be की फॉर्म होती है, बी की चार फॉर्म होती है। बी, बी अपने आप में एक वर्ब है, okay, is, am, are, was, were. तो is, एम, आर ये प्रेजेंट के लिए यूज होता है, वॉज वर यूज होता है दोस्तों पास्ट के लिए, और थर्ड फॉर्म होती है इसकी बीन। बीन इसमें लिखा नहीं है, मैंने लिख दिया है बीन। अंडरस्टैंड? ये कब काम आता है? ये दोस्तों ये काम आता है जब हम बात करते हैं किसी नो एक्शन की। ओके, थर्ड फॉर्म होती है दोस्तों हैज Verbs जिसे बोलते हैं। These verbs tell what a person, a thing or an animal or any noun has. यानी अभी बताया था ना, पोजेशन के लिए यूज होता है। He has a car, she has a bike, I have a mobile, I have a big house, I have a good height, I don't have a good height. तो हैज हैव, तो ये होते हैं कौन से? Has, have, had. Understand dear students? Now let's move forward. A verb is an important part of a sentence. जो वर्ब होती है वो सेंटेंस का एक मेन पार्ट होती है। A sentence can not be formed without a verb. आप सेंटेंस को बना ही नहीं सकते बिना वर्ब के। So one more exercise is there for you. आपको क्या करना है यहाँ पर देखिए, अंडरलाइन द Verbs, पहचानना है हमें उन Verbs को कौन सी यहाँ पर डूइंग Verbs हैं। So underline the verbs in the following sentences if any and tell which class of verbs they belong to. Okay, follow the example. देखिए यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, my grandmother goes to the temple every day. My mother grandmother goes to the temple every day. So dear यहाँ पर देखिएगा ये कौन सा, ये मेन वर्ब है, यानी कि इसमें इसको हम लोग डूइंग वर्ब बोलते हैं। तो ऐसे ही आपको पहचानना है, अंडरलाइन करना है, उनका हमें यहाँ पर काइंड बताना है कि कौन से क्लास है उनकी। ओके, सो रेडी। जैसे ऊपर तीन फॉर्म्स गई हैं, doing verb, okay, be verb या has verb, has a verb. तो चलिए मैं आपको फिर से देता हूँ टाइम, वीडियो को पॉज कीजिए, अगर आपसे होती है तो अच्छी बात है, otherwise I am gonna help you, not to worry at all. All the best.
So dear students, I hope कि आप लोगों ने एक्सरसाइज की होगी। चलिए मैं आपकी हेल्प कर देता हूँ। Okay, so here we go. First sentence is the bell rings loudly. The bell rings loudly. कौन सा वर्ड है ये? कौन सी वर्ब, कौन सी क्लास है इसकी? So this verb is doing verb. कौन सी क्लास इसकी है? Doing verb. Mrs Shivani is my teacher. यह है दोस्तों बी वर्ब, यहाँ लिख दीजिएगा आप be verb. Ali flew a kite, ये भी यहाँ पर ये डूइंग वर्ब है। द हॉकर सेल्स फ्रूट, ये भी दोस्तों डूइंग वर्ब है। The earth is round, okay, ये कौन सा है? ये बी वर्ब है। राहुल विल बी हैप्पी, ये भी कौन सी है दोस्तों? ये भी हमारी बी वर्ब है। Anthony is in the kitchen, ये भी हमारी बी वर्ब है। The dog barked at me, ये है आपका doing verb. Rosie sat by my side, ये भी आपकी डूइंग वर्ब है। शी रिजेक्टेड द प्रपोजल, ये भी आपकी डूइंग वर्ब है। He thought of his childhood days, ये हमारी डूइंग वर्ब है। ये भी he hits, he hit a sixer on, तो ये भी दोस्तों डूइंग वर्ब है। तो ये सारी आप लोग लिखिएगा, अंडरस्टैंड? ये सारे आपको यहाँ लिखना है। मैं फिर से बताता हूँ। ये बी हमारी बी वर्ब है, ये इज राहुल विल बी, ये भी बी वर्ब है हमारी। Anthony is in the kitchen, ये बी वर्ब है। ये the dog barked at me, ये डूइंग वर्ब है। Rosie sat by my side, ये भी डूइंग वर्ब है। ओके, शी रिजेक्टेड, ये भी डूइंग वर्ब है, यहाँ लिखिएगा। ही थॉट ऑफ, ये भी डूइंग वर्ब है, और ही हिट, ये भी डूइंग वर्ब है। Okay, so if you think this video is useful for you, kindly like करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलता हूँ आपसे अगले लेसन में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.